नमस्कार दोस्तों, स्वागत है एक नई वीडियो में। इस वीडियो में हम आने वाले दिनों में गेहूं के क्या भाव रह सकते इसके बारे में बताएंगे। अगर आपको यह वीडियो अच्छी लगे तो आप एग्री प्रोडक्शन यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करें, ज्यादा से ज्यादा शेयर करें और लाइक करें। रूस यूक्रेन युद्ध से मिला MP के किसानों को फायदा, जानिए कितना महंगा बिक रहा गेहूं। इस बार मंडी में गेहूं की आवक फरवरी से ही शुरू हो गई है और मार्च तक गेहूं की आवक ने रिकॉर्ड बना लिया है। रूस यूक्रेन युद्ध को लेकर दुनिया भर में चिंता का माहौल है, लेकिन मध्य प्रदेश के किसानों को इस युद्ध का लाभ मिलता दिख रहा है। दरअसल रूस यूक्रेन में युद्ध के चलते वहां से गेहूं का निर्यात नहीं हो पा रहा है, जिसके चलते भारत के गेहूं की मांग बढ़ी है। इसका फायदा देश के किसानों को मिल रहा है। मध्य प्रदेश के किसान भी खुश हैं क्योंकि खुले बाजार में गेहूं पाँच सौ रुपये तक ऊंचा बिक रहा है। खंडवा में हर दिन लगभग बीस हजार क्विंटल गेहूं मंडियों में पहुंच रहा है। तीन हजार रुपये क्विंटल तक जा सकते हैं दाम। माना जा रहा है कि आने वाले दिनों में गेहूं के दाम लगभग तीन हजार रुपये क्विंटल तक जा सकते हैं। मध्य प्रदेश में गेहूं का सरकारी पंजीयन शुरू हो चुका है। इस बार गेहूं का समर्थन मूल्य 2050 तक है, लेकिन खुले बाजार में यह दो शून्य शून्य दो पाँच शून्य शून्य रुपये क्विंटल तक बिक रहा है। हालांकि अभी सरकारी गेहूं की खरीद शुरू नहीं हुई है, लेकिन किसानों को इस बार खुले बाजार में ही अच्छी कीमत मिल रही है, जिससे किसान खुश हैं। इस बार मंडी में गेहूं की आवक फरवरी से ही शुरू हो गई है और मार्च तक गेहूं की आवक ने रिकॉर्ड बना लिया है। समर्थन मूल्य अधिक मिलने से मंडी में वाहनों की कतार लग रही है। बता दें कि यूक्रेन रूस युद्ध के चलते अभी तक भारत से निर्यात होने वाले गेहूं का आंकड़ा मौजूदा वित्तीय वर्ष में फरवरी अंत तक ही करीब सात मिलियन टन हो चुका है। यूक्रेन रूस बड़े गेहूं उत्पादक। रूस और यूक्रेन में बड़े पैमाने पर अनाज का उत्पादन किया जाता है। दोनों देश पूरी दुनिया के कुल गेहूं निर्यात का एक तिहाई हिस्सा निर्यात करते हैं। भारत दुनिया में दूसरा सबसे बड़ा अनाज उत्पादक देश है। यही वजह है कि यूक्रेन रूस के युद्ध के चलते भारत का अनाज निर्यात बढ़ा है। आंकड़ों के अनुसार वित्तीय वर्ष 2021-22 में भारत में 111.32 मिलियन टन गेहूं का उत्पादन होगा, जो कि पिछले साल के 109 मिलियन टन से ज्यादा है। अगर आपको यह वीडियो अच्छी लगे तो ज्यादा से ज्यादा शेयर करें, चैनल को सब्सक्राइब करें। धन्यवाद। जय हिंद।